हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल है जी आपका? तो आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए बहुत स्पेशल रेसिपी। ये है पंजाबी छोलों की रेसिपी, यानी कि पंजाबी चने। पंजाबी स्टाइल में चने बनाइए और मस्त होके खाइए, मज़ा आ जाएगा ये बना के। एक्चुअली ये आधा किलो चने हैं जिनको मैंने रात को मतलब भिगो के रख दिया था और सुबह विसल दिला दी। तो बस आधा घंटा इनको अच्छे ढंग से उबलने दिया, मतलब बनने दिया। फिर अब क्या करेंगे, इसका पानी ना अलग कर लेंगे, चने अलग कर लेंगे और पानी अलग। उसका भी यूज़ बताती हूँ आपको कि हमने पानी को अलग क्यों किया है। ये देखिए, पानी अलग करके रख लेंगे। अब क्या करेंगे, अब कढ़ाई में ना तीन से चार चम्मच लेंगे ऑयल। यहाँ पे मैं सरसों का ऑयल यूज़ कर रही हूँ, जिसको अच्छे ढंग से गर्म कर लिया है। अब इसमें डालेंगे तेज़ पत्ता और साथ ही डाल देंगे इसमें बारीक कटा हुआ प्याज। देखिए ये इतनी बढ़िया रेसिपी है ना और इतनी जल्दी जो चने हैं ना बन के तैयार हो जाती हैं। अगर आपके घर में आपको पता है कि यार मतलब टाइम कम है, मेहमान आने वाले हैं, तो फटाफट ये सब्ज़ी तैयार हो जाएगी। बस हमने दो से तीन मिनट इसे कुक करके ना प्याज को उसमें डाल देना है लहसुन कूटा हुआ। आप चाहो तो लहसुन अदरक का पेस्ट भी डाल सकते हो, पर मुझे ऐसे डालने में टेस्ट ज़्यादा लगता है। तो बस मैंने लहसुन को कूट के इसमें डाल दिया है। अब इसे हमने लाइट ब्राउन होने तक प्याज को भूनना है। जब प्याज थोड़ा लाइट ब्राउन हो जाएगा ना, फिर हमने इसमें डाल देनी है हरी मिर्च कूट के। देखिए आप बारीक बारीक करके भी डाल सकते हो या ऐसे स्किप भी कर सकते हो, पर ध्यान से करिएगा। आगे मैं कूट रही थी ना तो मेरे अचानक से छींट पड़ गई आंख में मिर्च की, यार क्या हालत हुई मेरी, मैं बता नहीं सकती। बस ध्यान से, बस इसमें डालेंगे अब थोड़ा सा नमक, जीरा पाउडर, साथ ही डालेंगे इसमें दो चम्मच भर के channa masala. Channa masala ज़्यादा डालिएगा तभी टेस्ट आएगा। साथ ही डालेंगे chaat masala, पिसी हुई लाल मिर्च और कुटी लाल मिर्च। इसको डालने के बाद हमने अच्छे ढंग से ना इस मसाले को मिक्स कर देना है थोड़ा सा पानी डाल के, ताकि जो मसाला है बढ़िया तरीके से मिक्स हो जाए। ये जो चने बनके तैयार हो जाएंगे ना यार, सच में बाजारी चनों को भी पीछे छोड़ देंगे। बहुत बढ़िया छोले बनेंगे। मतलब आप एक बार बनाओगे ना आपको भी लगेगा यार सच में यही रेसिपी ट्राई करनी चाहिए हर बार। तो बस जी इसको अच्छे ढंग से मिक्स करने के बाद अब जो चने हमने छोले जो थे वो अलग रखे थे ना, वो डाल देंगे इसमें। मतलब इतना जल्दी ये मसाला भी बन जाता है, मैंने कोई प्याज नहीं डाल, सॉरी टमाटर नहीं डाला, और बहुत ही बढ़िया बनेंगे टेस्ट में। बस इसको अच्छे ढंग से ना हमने मिक्स कर देना है और फुल फ्लेम पे बीच बीच में हिलाते हुए पड़ा रहने देना है जब तक कि जो मसाला है चनों पे लग ना जाए। इत-, इतनी देर हम क्या करते हैं, हम तैयार करनी सॉरी तैयारी कर लेते हैं पूरी की। ये देखिए सबसे पहले मैं ले रही हूँ, क्या ले रही हूँ आपको पता है, किसकी बना रही हूँ पूरी? ये है चावल। जो हम चावल हमारे पास बच जाते हैं ना, ये वही चावल हैं। जैसे कई बार चावल इकट्ठे हो जाते हैं, थोड़ा खिले खिले नहीं बनते, या वैसे भी बच जाएं तो ऐसे लीजिए चावल। यहाँ पे मैंने डेढ़ कटोरी चावल लिया है जिनको हल्के हल्के हाथों से मैंने मैश कर लिया है, ज़्यादा मैश नहीं करना, रफली हल्का सा बस। बस इसमें डालेंगे दो कटोरी गेहूँ का आटा, और आटा डालने के बाद साथ ही इसमें डालेंगे एक कटोरी बेसन। आप चाहो तो अकेले गेहूँ की पूरियाँ भी बना सकते हो। इसमें डालेंगे अजवाइन, थोड़ा सा भुना पिसा जीरा, साथ ही डालेंगे इसमें लाल मिर्च जो कुटी वाली होती है वो डालेंगे, कुटी लाल मिर्च, हल्दी डालेंगे, नमक डालेंगे और बस जी इसमें थोड़ा सा जो है ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च डालेंगे और कसूरी मेथी को थोड़ा सा हाथों से क्रश करके इसमें डाल देंगे। अब जो हमने पानी डालना है ना, पहले तो हल्के हाथों से आटे को ऐसे ही करिए, फिर जो पानी डालना है बिल्कुल थोड़ा सा पानी लगेगा, वो थोड़ा थोड़ा करके डालना है, एकदम से नहीं डालना। बस इसमें ना हाफ कप के बराबर या इससे थोड़ा पानी लगेगा, ज़्यादा नहीं। इसलिए मैं बार बार कह रही हूँ पानी जो डालना थोड़ा थोड़ा करके ही डालना, वरना जो आटा है ना बिल्कुल बेकार हो जाएगा, आपकी पूरी बिल्कुल अच्छी नहीं बनेगी, आपको दोबारा मेहनत करनी पड़ेगी। तो बस जी हल्के हल्के हाथों से इसे मसल के हमने बढ़िया सा ना इसका डो तैयार कर लेना है। बस थोड़ा सा पानी डाला है मैंने, ज़्यादा नहीं। बस ये देखिए, क्योंकि चावल है ना, चावल अपने आप में वो जो क्या है बढ़िया सा इसे डो का रूप दे देंगे। ये देखिए डो बन चुका है। अगर आपको लगेगा डो ढीला है तो हल्का सा आप आटा और भी डाल सकते हो। अगर सख्त बन गया है तो हल्का सा तेल लगा के इसे रख दीजिए 20 से 25 मिनट के लिए। बस बढ़िया तरीके से जो डो तैयार हो जाएगा। ये देखिए जो हमने चने रखे थे ना, यानी कि छोले रखे थे, बढ़िया तरीके से इसमें मसाला लग गया है। अब क्या करेंगे, जो पानी हमने अलग रखा था ना उसका यूज़ अब करेंगे। अब पानी में डालेंगे 2 चम्मच चाय पत्ती के। आप चाहो तो पहले उबालते समय आप आंवला भी डाल सकते हो, उससे भी कलर बहुत अच्छा आता है। लेकिन अगर आप आंवला डालना भूल गए हो या आपके पास नहीं है सूखे आंवले, तो आप इस ढंग से पत्ती डाल के ना इसे 3 से 4 मिनट अच्छे ढंग से उबलने दीजिए। बस जी बहुत बढ़िया जो चनों में कलर आएगा ना, बहुत बढ़िया आएगा। आप एक बार आजमा के देखिएगा। बस इसे जैसे उबाला आ जाएगा ना, तो हमने क्या कर देना है, गैस को नीचे से बंद। और अब एक और तरीका है, कई बार हम कहते हैं ना कि हमारे जो छोले हैं घुले घुले नहीं बने या मिक्स नहीं हुए अच्छे ढंग से, पानी अलग है, तो उसका भी एक तरीका है ठीक करने का। ये देखिए चने मैं थोड़े से ले रही हूँ यहाँ पे। अब क्या करेंगे, इन चनों को लेके ना हमने हल्का सा मैश कर देना है, हल्का सा ही, ज़्यादा नहीं, हल्का हल्का मैश करके ना इन चनों को दोबारा हमने कढ़ाई में डाल देना है, जिस कढ़ाई में चने हैं। ये एक बहुत बढ़िया तरीका है चनों को बढ़िया और परफेक्ट बनाने का। बस इसे डाल के हमने क्या करना है, जो पानी हमने चाय पत्ती वाला बना के रखा है ना, वो चाय पत्ती वाला पानी हमने इसमें डाल देना है। पर बी केयरफुल, बड़े ध्यान से डालिएगा क्योंकि बहुत गर्म है पानी, तो हमने गरम-गरम ही डालना है इनको छान के। ये देखिए छान लेंगे और साथ ही पानी इसमें डाल देंगे। अब पानी डालने से ना इसका जो कलर आएगा ना बहुत ही बढ़िया आएगा। ये देखिए अब पानी डालने के बाद 3 से 4 मिनट हमने इसे अच्छे ढंग से उबलने देना है, लो फ्लेम पे, लो टू मीडियम फ्लेम पे। बस जी जितनी देर अच्छे ढंग से चने बनते हैं हम कर लेते हैं पूरियों की तैयारी। ये देखिए सभी पूरियाँ को बेल के हमने रख लेना है। हाथों पे हल्का सा ऑयल लगा लीजिए, तब इनके पेड़े कीजिएगा और फिर बाद में इन्हें बेल लीजिएगा। देखिए यहाँ पे मैं सूखा आटा लगा रही हूँ, वो इसलिए कि मुझे हल्का सा आटा ढीला लगा तो मैं सूखा आटा यूज़ कर रही हूँ। अगर आपका आटा बिल्कुल परफेक्ट है तो आप हल्का सा ऑयल लगा के भी इसे बेल सकते हो।
ठीक है? तो बस जी गरम तेल में इसे डाल देंगे। मैं हमेशा कोशिश करती हूँ, मैं सरसों के तेल में ही पूरियाँ या कुछ ऐसी चीज़ ज़्यादातर प्रेफर करती हूँ सरसों का तेल। तो आप जिस किसी भी ऑयल में पूरियाँ बनाना चाहते हो उसमें बना सकते हो। बहुत ही बढ़िया और फूली फूली पूरियाँ बनेंगी और इतना टेस्ट आएगा ना पूरियों का, लगेगा ही नहीं कि ये चावल वाली पूरी है, बहुत ही मज़ेदार बनेगी। तो ये देखिए बस पूरियाँ जो है तेल को अच्छा ढंग से गर्म करना है, फिर ही इसमें पूरियाँ डालिएगा, वरना जो पूरियाँ हैं ना अच्छे ढंग से फूलेंगी नहीं। ये देखिए बहुत बढ़िया बन गई हैं। ऐसे ही हम सारी पूरियाँ ना बना के रख लेंगे और साथ में चने तो हमारे परफेक्ट तरीके से बन ही चुके हैं। अभी दिखाती हूँ आपको, ये देखिए कलर कितना बढ़िया आया है, है ना। तो बस जी चना और पूरी तैयार है। इसे फटाफट डाल लेते हैं किसी अलग बर्तन में और अब दिखाती हूँ एक बढ़िया तरीका। ये देखिए ऊपर से मैंने ना हींग, लाल मिर्च का थोड़ा सा तड़का लगा के इसमें डाल दिया है। तो आप इस रेसिपी को ट्राई करिएगा और बताइएगा ये छोले पूरी आपको कैसे लगे।